नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nlbagdi from Achrol. English education पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा Rajasthan University के BA-B.ed 3rd Year के सिलेबस के बारे में, क्योंकि मैंने फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का इंग्लिश लिटरेचर का सिलेबस मैंने चैनल पे अपलोड कर रखा है। आज मैं थर्ड ईयर को लेकर बात करूंगा कि Rajasthan University का जो BA-B.ed का इंग्लिश लिटरेचर का सिलेबस क्या है, उसको लेकर आज डिस्कस करूंगा। तो आप ज़रूर देखिए, लास्ट तक इस वीडियो को देखना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। और जो भी साथी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर ले। और ध्यान रखना, इंग्लिश लिटरेचर की बहुत सी क्लासेस आपके सामने या प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप वहाँ ज़रूर जाके क्लास देखिएगा, बिल्कुल शानदार। ये है BA-B.ed 3rd Year का जो सिलेबस है, देखो एनुअल स्कीम और एकेडमिक सेशन 2022-23 की बात कर रहा हूँ, न्यू सिलेबस है, कोई डिफरेंट नहीं है BA-B.ed part 3rd Year। अब मैं थोड़ा सा चर्चा करूंगा पहले कि कितने पेपर होंगे थर्ड ईयर के अंदर, BA-B.ed part third के अंदर पेपर कितने होंगे, उनको लेकर मैं थोड़ा सा पहले चर्चा करूंगा। उसके बाद मैं डायरेक्ट इंग्लिश लिटरेचर के सिलेबस की ओर जाऊंगा। तो आप पहले समझिएगा पेपर कौन-कौन से होंगे, आप देखिएगा पेपर कौन-कौन से होंगे, उन चीज़ों को लेकर आप एक बार ज़रूर सेकेंड ईयर का है या थर्ड ईयर। ये देखो दोस्तों, थर्ड ईयर के अंदर पेपर कौन-कौन से होंगे। देखो फर्स्ट पेपर होगा आपका एलिमेंट्री कंप्यूटर एप्लीकेशन, इन कंप्यूटर का पेपर होगा, ये ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर आता है, 60 का इंटरनल एक्सटर्नल होता है इसमें, और प्रैक्टिकल 40 नंबर के, यानी 100 नंबर का ये हो गया। और फिर है लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम, यानी पाठ्यक्रम भाषा के आधार पर या आर पार भाषा, ये 80 नंबर का तो पेपर होगा, 20 नंबर आपके इंटरनल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये 100 नंबर के। थर्ड जो पेपर होगा guidance and counselling in school, ये थर्ड पेपर है आपका guidance and counselling in school, ये 80 नंबर का पेपर होगा, 20 नंबर के आपके इंटरनल जाएंगे, ऐसे 100 नंबर के। ठीक है दोस्तों, अब देखो दोस्तों ये आगे क्या दिया गया है इसमें, ये तीन पेपर तो आपके कंपलसरी होंगे। कौन कौन से, एक तो कंप्यूटर का across the curriculum guidance and counselling in school, ये तो आपके कंपलसरी है। अब देखो दोस्तों आगे क्या है इसमें, कितने तीन पेपर तो हो गए आपके। ठीक है दोस्तों, अब इसमें से सेलेक्ट एनी थ्री, यानी ये जो ऑप्शनल पेपर है बीए के ऑप्शनल, क्योंकि BA-B.ed एक इंटीग्रेटेड कोर्स है तो बीए के पेपर है इसमें, तो बीए के पेपर आपको ध्यान है कौन कौन से होंगे, जो भी आपके पास, चाहे हिंदी साहित्य हो, चाहे संस्कृत हो, इंग्लिश लिटरेचर हो, चाहे उर्दू हो, history, political, economics, sociology, philosophy, drawing, geography, home science और इंडियन म्यूजिक, इनमें से तीन आपके हैं, ये इसमें से कोई चेंजेस नहीं है, तीन पेपर आपके लगेंगे। अब देखो, एक पेडोगोजी ऑफ स्कूल सब्जेक्ट, एक पेडोगोजी का होगा जो आपने सब्जेक्ट चुनी है टीचिंग के लिए, जो पेडोगोजी की जो सब्जेक्ट चुनी है, चाहे वो हिंदी हो, चाहे संस्कृत हो, इंग्लिश हो, उर्दू हो, हिस्ट्री, कोई से भी एक पेपर इसका हो गया। यानी तीन पेपर तो कंपलसरी वो हो गए, एक पेडोगोजी का चार पेपर और तीन पेपर कौन से, छः पेपर कौन से हो गए, यानी तीन पेपर जैसे हिंदी वो ऑप्शनल पेपर हो गए, ऐसे टोटल मिला के दस। और बाकी ये स्पेशल आपके माइक्रो टीचिंग वगैरह है ही, micro teaching, practice lesson, observation lesson, technology based lesson, ये आपके कॉलेज लेवल के हैं, कॉलेज में आपको करवाए जाएंगे। अब बात करेंगे इंग्लिश लिटरेचर के सिलेबस में बीए थर्ड ईयर में क्या, BA B.Ed 3rd Year में क्या क्या आएगा, उन चीज़ों को लेकर आज डिस्कस करूंगा। तो बने रहिए मेरे साथ, चलते हैं हम सीधे उसी पेज पर। ठीक है दोस्तों, बने रहिए इंग्लिश लिटरेचर के सिलेबस के ऊपर हम चल रहे हैं सीधा। ये देखो दोस्तों, इंग्लिश लिटरेचर का जो सिलेबस आ गया है, ये BA B.Ed 3rd Year 2023 का पे, ठीक है, सिलेबस है। और Rajasthan University की मैं बात कर रहा हूँ, ध्यान रखना Rajasthan University हो चाहे देखो तीन चार यूनिवर्सिटी है, उनके सेम सेम सिलेबस होते हैं। Rajasthan University, मत्स्य यूनिवर्सिटी, shekhawati_university, इनके लगभग सेम सिलेबस होता है, कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं होता है। देखो दोस्तों, interpretation and appreciation selected text from genre of poetry and drama, prose and fiction, ये पेपर है, दोनों पेपर की मैं बात करूंगा, पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड, यानी पेपर फर्स्ट और सेकंड की। तो पहला पेपर आपका poetry एंड ड्रामा का होगा, मैक्सिमम 100 नंबर का पेपर होगा, 36 मिनिमम पासिंग मार्क्स होंगे आपके, यानी 100 नंबर का पेपर आएगा, कम से कम आपको 36 नंबर लाने होंगे एग्जाम फाइट करने के लिए। 3 घंटे की ड्यूरेशन हो, होगी इसके अंदर, इसमें अब 1.5 घंटे वाली समाप्त हो गई है, 3 घंटे की ड्यूरेशन होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखो पहला पेपर कौन सा, ध्यान रखना, poetry एंड ड्रामा का। Question number first, reference to context unit A B C, reference to context from unit A B C, यानी इसमें सेक्शन दिए गए हैं, यूनिट दी गई है ए बी सी, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको 8 क्या दिए जाएंगे, रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट दिए जाएंगे, उनमें से आपको कितने करने होंगे, 4 रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट करने होंगे, और प्रत्येक कितने नंबर का होगा, 5 नंबर का होगा, और ऐसे टोटल मिला के 20 नंबर, 20 नंबर के तो आपके reference to context. Question number दूसरा कौन सा आएगा, ये भी कंपलसरी है और इसमें 5 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। क्वेश्चन आएंगे 10, यानी 10 क्वेश्चन आएंगे जिसमें से 5 आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे और प्रत्येक का आंसर आप 5 लाइंस में दोगे और इसमें से 4 नंबर का एक क्वेश्चन होगा। ऐसे कुल मिला के कितने नंबर के, 20 नंबर के। ठीक है दोस्तों, ये 20 नंबर का हो गया। अब 3 जो बाकी क्वेश्चन बचे, यानी 20 और 20 40 नंबर के क्वेश्चन तो ये हो गए, 20 नंबर के रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, 20 नंबर के 5 लाइंस वाले ठीक है दोस्तों, अब बाकी बचे साठ नंबर। साठ नंबर के तीन क्वेश्चन आएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे जो प्रत्येक बीस नंबर का होगा। प्रत्येक कितने नंबर का होगा? बीस नंबर का। और तीन क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे। क्वेश्चन लगभग छः या सात आएंगे, वो क्वेश्चन छः ऑप्शनल आएंगे, ऑप्शन के अंदर आएंगे। तो आपको तीन क्वेश्चन प्रत्येक यूनिट के अंदर से एक एक उठाना और तीन क्वेश्चन करना, आपके साठ नंबर होंगे, यानी छत्तीस तो आपको पासिंग मार्क्स चाहिए। तो आप लॉन्ग क्वेश्चन कीजिएगा साठ नंबर के और आराम से पास कीजिएगा इस एग्जाम को, बिल्कुल कुछ भी नहीं है। देखो दोस्तों, सेक्शन ए की मैं बात करूँ, क्या क्या है सेक्शन ए में। टेंशन की पोइम है यूलिसिस, टेंशन की क्या है यूलिसिस। आगे क्या है रॉबर्ट ब्राउनिंग की माई लास्ट डचीज, बहुत अच्छी पोइम है सर, बहुत अच्छी है। माई लास्ट डचीज एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है। क्या है ये? एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है। मैथ्यू अर्नोल्ड की है डोवर बीच, मैथ्यू अर्नोल्ड की क्या है डोवर बीच। जेम हॉपकिंस की है the sea and the skylark, the sea and the skylark की किसकी है? जेम हॉपकिंस की। और डब्ल्यू बी यीट्स की है a prayer for my daughter, बहुत अच्छी है। और मैंने ध्यान रखना दोस्तों, ये सारी poems, ये सारी poems मैंने मेरे चैनल पे करवा रखी है। बी ए सेकेंड ईयर का जो सिलेबस है सेम टू सेम है, ये कुछ भी फर्क नहीं है। BA second year English literature का जो सिलेबस है same to same BA BEd third, sorry BA BEd third year में भी यही है। बी ए थर्ड ईयर का जो सिलेबस है same to same BA BEd third year में भी यही है। तो आप ज़रूर, मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है BA third year English literature की, तो आप वहाँ जाइए ज़रूर, सारी मैंने poems ये करवा रखी है, आप समझिएगा, देखिएगा, with, with reference to context करवा रखी है, आप ज़रूर जाइएगा वहाँ और देखिएगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करवा रखे हैं, ध्यान रखना। एक यूनिवर्सिटी की, Rajasthan University की मैं खास बात बताऊं आपको कि हर दो या तीन साल में क्वेश्चन रिपीट होंगे। आ, पिछले साल आया है वो इस साल भी आएगा। फर्क क्या रहेगा, ये ऑप्शन में दे दे, दे दिया जाएगा अथवा में दे दिया जाएगा आपको क्वेश्चन, बाकी कोई फर्क नहीं है। तो आप ज़रूर इनको पढ़िएगा। ये सेक्शन ए की पोएम से जो मैंने करवा रखी है बिल्कुल साफ तौर से। सेक्शन बी की मैं बात करूं तो दोस्तों सेक्शन, अब सेक्शन बी के अंदर देखो कालिदास है, इंडियन राइटिंग है, ये इंडियन राइटर्स हैं कालिदास, भवभूति और भरतरी। इसकी ये इस poetry always worthy when it's old. ठीक है दोस्तों, सैयद अमामुद्दीन, सैयद अमामुद्दीन है don't call me Indo Anglian. Are Parth Sarathi की है फ्रॉम होम कमिंग, अज्ञ की है हिरोशिमा, एम गोपाल कृष्ण अडिग की है do something brother, डी सूजा की है woman in duck painting, O N V Kurup की है अर्थन पोइट्स, ए जयप्रभा की है स्टेयर, दया पंवार की है ओ ग्रेट पोइट, श्रीकांत महापात्रा की है द इलेक्शन. ये भी इसमें भी कुछ करवा रखी है मैंने, ये करवा रखी है डोंट कॉल, ये भी करवा रखी है मैंने। तो आप ज़रूर जाइएगा वहाँ देखिएगा बिल्कुल। ये इंडियन राइटिंग सेक्शन बी के अंदर। सेक्शन सी की मैं बात करूँ तो सेक्शन सी के अंदर दो नॉवेल है, एक गिरीश कर्नाड का तुगलक है और नेल का है द हैरी एप्पे, यानी ईओ नेल का है, है द हैरी एप्पे। ये पेपर फर्स्ट की बात हो गई। पेपर फर्स्ट में सेक्शन ए में भी मैंने करवा रखी है, सेकंड सेक्शन बी में भी मैंने करवा रखी है और सेक्शन सी में भी। देखो दोस्तों, ये सेक्शन सी की बात हो गई। अब पेपर सेकंड की बात करेंगे तो paper second prose and fiction. Second paper का नाम क्या आएगा? Prose and fiction. ये भी मैक्सिमम मार्क्स सौ नंबर का, मिनिमम आपको छत्तीस नंबर आपको लाने होंगे। दोस्तों सेम पैटर्न है, पेपर फर्स्ट और सेकंड का पैटर्न सेम है, फर्क सिर्फ इतना है वो poetry है, ये prose है, यानी उसमें कविता है, इसमें कहानियाँ हैं। तो आप देखिएगा वही पांच क्वेश्चन ऐसे टाइप के आएंगे, रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आएंगे। Candidate will be question five ऐसे वीक्स मार्क्स के आएंगे और दस ऐसे टाइप क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, इसमें रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट नहीं आएंगे, इसमें ओनली क्वेश्चन आंसर आएंगे। और सेक्शन ए के अंदर देखो क्या है दोस्तों, इसमें रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट नहीं आएंगे, पांच क्वेश्चन यानी दस क्वेश्चन आएंगे इसमें सीधे। क्या आएंगे? आउट ऑफ दस ऐसे टाइप क्वेश्चन आएंगे, उनमें से पांच आपको करने होंगे, प्रत्येक कितने नंबर का? बीस नंबर का, ऐसे सौ नंबर के हो गए, पाँच गुना बीस। ठीक है दोस्तों, अब सेक्शन ए में क्या क्या है? मुंशी प्रेमचंद की है द श्राउड, मुंशी प्रेमचंद की क्या है? द श्राउड. हुसैन की है ए क्रॉनिकल पिकॉक्स, रूट्स की रूट्स है, इस्मत चुगताई की है रूट्स, वी एम बशीर की है बर्थडे, शशि देशपांडे की है माई बिलोड कैरेटियर और एम्बई की है एक kitchen in the corner house. ये सेक्शन ए के अंदर है दोस्तों। अब बात सेक्शन बी की करूँ तो बी के अंदर दो नॉवेल है, द गाइड है आर के नारायण का और चार्लोटे ब्रॉन्ट का है जेने आयरे। ठीक है दोस्तों, ये सेक्शन बी की बात हो गई। सेक्शन सी के अंदर हम बात करें तो सेक्शन सी के अंदर देखो क्या है, ये एक तरीके से आपको कंपोजिश कॉम्प्रेंशन है। A short passage, a short passage about दस multiple sentence to be translate Hindi to English. Hindi to English आपको दस सेंटेंस दिए जाएंगे, उसको ट्रांसलेट ट्रांसलेशन करना पड़ेगा आपको। और सेकंड है जो editing short text grammatically logically और क्वेश्चन ये आपको करने होंगे। तीसरा है critical analysis of a prose piece और चौथा है राइटिंग ए न्यूज़ रिपोर्ट। आप ध्यान रखना इस सेक्शन सी के अंदर जो टेंथ ट्वेल्थ में यानी ट्वेल्थ क्लास में रिपोर्ट राइटिंग पढ़ते थे, रिपोर्ट सेम टू सेम वही रिपोर्ट आपको करनी होगी, वैसे ही रिपोर्ट, चाहे बैंक रॉबरी हो, चाहे कोई सी भी ब्लड आई ऑपरेशन कैंप, कोई सी भी आपको न्यूज़ रिपोर्ट देगा उसको आपको लिखनी तैयार करनी पड़ेगी। तो सेक्शन सी के अंदर ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेगा। और इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट की हम बात करेंगे क्वेश्चंस की, वो मैं आपको बता दूंगा एक दो दिन में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से होने वाले हैं B A third B A B Ed third year के अंदर, बिल्कुल ज़रूर आपको मैं बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, ये आप सेक्शन सी हो गए, तो ये इंग्लिश लिटरेचर का आपको सिलेबस हो गया कंप्लीट। और अब इसके मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की मैं बात करूं तो दोस्तों वो मैं आपको एक दो दिन में आपको अपलोड कर दूंगा चैनल पे, आप ज़रूर देखिएगा इस सिलेबस को। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।